नमस्कार दोस्तो दोस्तो हमने बर्ग मूल अभी तक आपको बताया अब बर्ग मूल के कुछ special rule हमें आपको बताने हैं दोस्तो मैंने बर्ग मूल निकालने की बहुती पहतरी ट्रिक पहले से वीडियो बना के डाल रखा है आप उसको देख लीजेगा अगर आपको नहीं मिल लेना है अगर आपने नहीं किया है और किया है तो बहुत अच्छी बात है दोस्तो इसमें 15 से 16 टाइप के special rule हैं जो मैं आपको बताने चल रहा हूं दोस्तो वीडियो लास्ट तक देखेगा तभी आपको clear समझ में आएगा और देखे चुटकियों में आप कोई भी कुशन सब्सक्राइब देखें स्टाट करते हैं पहला से कह अ क्या दोस्तो ध्यास ताम प्ल जहीं है यह अरु कुझ झाहिए तो यह आइडि को पीदा 그건 n-2 के पावर n यह हमारा ट्रिक बन के बाहर हो जाएगे clear जहां पर where जहां पर n is equal to number of root जहां पर n करणियों की संख्या है जहां पर n करणियों की संख्या है अब जड़ा दोस्तों द्यांस देखेंगे n करणियों की संख्या है एक इच्जंपल लेते हैं जैसे एक कुश्यां ले लेते हैं कि अंदर आप जू कर लिजे अगर हमने दे दिया और आप से पूछ लिए किसको सरल कीजिए इसको सरल करने का मतलब तो दोस्तों अगर आप इसको जनल तरीक से करोगे तो टाइम लग जाएगा जनल तरीका क्या कहता है इसको एक पार स्कार करेंगे तो दो बाहर हो जाएगा फिर यह बचेगा फिर से स्कोर इन बोद साइट करेंगे तो यह चार हो जाएगा यह तो बेस समान उने पर खाते जोड़ दी जाती है यह बावर चार पांच शे साथ दो के पावर शाथ और जब इस चीच को इधर लाएंगे यह तो आज के बावर यह चीज़ें आपको नहीं करनी है करना क्या है वो देख लिजे के हमें सीधे हम एकना है कि यह सितमान कितना है दो तो यह पर दीजे दो और यहां टू के मिश्वन अपान दो के पावर दो के पावर तीन फिसी को सफ कर लिजे वह या पर क्या हो जाएगा डो के पावर दो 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 न चर्वत हैं आठ अथ Friendly साथ को न हöई अटना हो जाएगा आठ यही गोंस तो आंसर होले तो अब देखते हैं ग्जानर रूल रंभर टुर येख्स अंडरों ये लिए लिए लूर ₹- वैक्स- लूल टू अंडरों जोर ढको झाल पर या ना दोस्तो आंट का मतलब है एक बार स्क्षार्ड दो बार एसक्षार मोस साइल इसक को फुरे जीवन करते रहे जीवन खतम हो जाएगा लेकिन कभी infinity तक आप नहीं कौakश पाएगए दोस्तों इसका भी ये question साटिक लेते हैं इसका question पने अढ़ना लुमा has और धान पजार 1、저स्टों करेंगे 10 कहां और सपाल कारे जार प्धुब्वर lot he essentiallyح cuno प्रपर्टी तिशनी प्रपर्टी इसको नो प्रपर्टी इसको यह और और प्रड़्स संझाता हूं देखन और यहां प्लस को चली जाती है और यह वाली बैलू प्लस को चली जाती है देखे यह वाली यहां चलिया दिये और यह वाली value यहां चलिया दिये यह तब संभाव है जब x के गुड़न खंड संभाव हो जब x को तोड़ा जा सके यह formula तब लगेगा जब x के गुड़न खंड शंभाव हो आगे दोस्तों एक एक्जांपल ठालेते हैं कि y is equal to under root अगर हम लेके देखें यहां पर अंकर देते हैं 12 प्लस अंडा रूट 12 प्लस अंडा रूट 12 दोर दोर इंफिनिटी अब यहां देखेंगे माण माइनस का किस्ते अंसर रहते हैं कितना हो गया 12 किस का अंसर कितना हो गया 4 अगर यहां पर Ну ao होगता ह यहां पर माइनस को अंसरelर करना हो जाता 3 चोखो के 12 तो 33 चोटा मान माइनस का बड़ामान प्लस का अगर आप इसको जनरल तरीके से हल करना चाहते हैं तो बहुत समय लग जाएगा एक हमको इधर कुछ मानना पड़ेगा एक्स की लाइलू फिर्की स्कॉाइल और बोस्ट करेंगे और रेटे के किस्ट बन जाएगी जो सौल परने में दिक्कत होगा दोस्तों अगर कोई आपसे कह देता है अंडा रोट ब्यालेस प्लस अंडा रोट ब्यालेस प्लस अंडा रोट ब्यालेस डॉट डॉट इंफिंटी कितना अंसर आएगा तो ब्यालेस क्या होगा साथ छंग ब्यालेस साथ छंग ब्यालेस तो बड़ा मान प्लस का छोटा मान माइनस का साथ छंग ब्यालेस अंसर कितना होगा साथ अब दोस्तो देखते हैं नस प्रोपर्टी देखते हैं जब यहां पर हम आपको 5 में प्रोपर्टी y is equal to under root x plus minus under root x plus minus under root x plus minus infinity तक चलेगा तो इसको हम लिखते हैं under root के अंदर 4x plus 1 4x plus 1 root के अंदर रहेगा plus minus बाहर रहेगा root के 1 upon 2 अब दोस्तो देखते हैं जब plus लेंगे तो यहां पर plus होगा जब यहां minus लेंगे तो यहां पर minus होगा यह तब के लिए है यह तब के लिए जब x के बुड़न खंड संभाव नहीं होते हैं जब x को तोड़ा ना जा सके तब के लिए हैं दोस्तो देखते हैं के एक एक्जामबर ले लेते हैं अब देखे, एक्स का मान हम तोड नहीं सकते, तीन को तूटेगा नहीं, तो हमें यह चीज लगानी पड़ेगी, तो यहाँ पर रख देगे, सीधे डारेक्ट में रखेंगे, अंडारूट के अंदर 4 इंटो एक्स की बार 3 है, और प्लस 1, वो करणी के बाहर प्लस लिया गया है, इसलिए बन चुड़ेगा, अप्लस 1 अप्लस 2, यही अंसर हो जाएगा, यदि आपको करणी का मान रखना है, तो करणी की बैलो को आप उठ कर दीजे, देखे, करणी का मान भी मैं आपको निकाला सका देता हूं, तो इसके पहले, नियार इबाउट आपको क्या पता है इसका पार की पता है, ना का पता है, तो कितना हो जाता है, तीन हो जाता है, तो हम करते गया है, किसमें से इसको गटाएंगे, तो 9, 10, 11, 12, 13, इसमें से गटाएंगे, तो कितना पचेगा, 13 मैं से नो गटाएंगे, चार पचेगा, अपन, इसके दुबने से भाग देते हैं इसके दुबने से भाग देते हैं 2 and 3 यहां पर 2 दुना 4 कितना बचेगा 2 upon 3 अब 2 upon 3 को भाग देगे 0.6 something आएगा इसी में जोड देते हैं यह 3.66 something यहां पर रख देगे यह हुझाएगा 3.66 something plus 1 बटे 2 वो उसको जोड़ेंगे 4.66 something बटे 2 वो पॉइंट बिलेंगे दो दूरा चार पॉइंट यहां पर दो दिया छे संथिंग यह हमारा अंसर हो जाएगा अब देखते हैं दोस्तों नेस्ट प्रोपर्टी देखे दोस्तों इसमें श्रेमा टाइप के एक कुश्चन ऐसे बनता है यह सारी बैलू अलग हो जाती है श्रेमा ने सकते हैं 15 अब इसको इसमें जोड़ देंगे तो 169 यह कितना हो जाएगा 169 किस्वाइब कितना हो जाएगा也 10änger ऑर 121 किया हो इतने होगया चाहितना होगया अब छोड़ेंगे निकालेंगे तो कितना होगया है कितना हो गया अब चैसान करते हैं अब देखें जोड़ेंगे नस्तेक्थ तेखें दोस्तों, इसमें आपको देजेगा यह चीज कह देगा 11 प्लस तू अंडारों 30 का बर्गमूल बताईए तो आपको यह लिख देगा बर्गमूल या बर्गमूल आपको लगा देगा तो दोस्तों, अगर आप इसको जिनल तरीकी से लगाऊँगे तो पहले 30 का बार निकाली है जो कि नॉन पर्फेक्ट है नॉन पर्फेक्ट का वीडियो में डाल परखाया दोस्तों उसको आप देख लीजिएगा कि 30 का निकाले में तो पॉइंट में आएगा फिर जोडेंगे फिर ये करेंगे यह क्या हो जाएगा बहुत चयादा की देखे करना है। तो दोस्तों A-B का whole square परावर A square B square minus 2A पर होता है यहां पर केवर यह जो दो आता है यही हम पर rule अदर करेगा तो A plus B का formula आपको याद है A minus B का formula याद है इसी method से इसको हल करना है देखें दोस्तों कैसे यहां पर हमको क्या देखना है सिर्फ कि पुड़ा करने से इतना आ जाए और जोड़ने पिताने से इतना आ जाए तो यहां पर क्या हो जाएगा 635, 615, 11 तो इसका मतलब है दोस्तों कि इसे लिख सकते हैं under root 6 plus under root 5 का whole square आप से simplify करके देख लीजे यहां पर 6a square plus b square plus 2ab यहां पर 6a square plus b square plus 2ab यहां पर जाएगा तो यहां पाँच गया रहा प्लस दो अंडा रूट 6 पंचे तीस देख लीजे जहां से चले थे वहीं फिरा गए लिख तो यह नमारा इसमें प्रेक हो जाता है तो दोस्तों इसे आप कटा दीजे पूरे आप से समझे आप यहां से रूट से रूट कर जाएगा यहां पर क्या बचा आप अंडा रूट 6 प्लस अंडा रूट 5 यहीं हमारा आंसर हो गया अगर दोस्तों पूइंट में उच्छा है तो आप 6 की करणी निकालो दीजे मैंने आपको इन नोन परफेक्ट स्कॉय रूट नोन परफेक्ट स्कॉय रूट का बताया हुआ है आप यह रूट रख सकते हैं अब दोस्तों एक कुश्चन इसी का वाट देखने हैं किसी टाइप का कि अगर यह लिखा हुआ है तो ऐसा कुछ करिए कि उड़ा करने से इतना हो जाए और जोडने मिठाने से इतना हो जाए दोस्तों पांच दूना दर्स पांध दो शा तो इसका अनसर सीदे लिख सकते हैं अंडा रूट फाइप लस अंडा रूट तो अगर आपको परणी या फ़रूट फाइप का मान रखना है तो आप निकाल लीजे देखे मैं निकालना फिर एक बार सिखा देता हूँ यही दो है और दो का दूना कितना हो जाएगा चार यही इसमें जोड दीजे बन वाई और तो लगवग इसको जब हम भाग देंगे बन में चार से बाग देंगे चार दूना आठ यहीं कि यह वैलू होगी 2.2 समतिंग और यह इसकी वैलू आप जानते 2.2 प्लस 1.414 इसी क देखें दूसको आप किया करना है बगर आपको इस तरीके से देगा तो आपको निकाले में दिक्दद होगी. तो आपको क्या करना है A plus B में यहाँ दो होता है तो यहां पर हमको दो जनरेट करना है. तो दो जन्रेट करने के लिए 4 प्लस अंडारूट 2 इंटू 3 होगा, दो बाहर आ जाएगा, अंडारूट के अंदर 4 प्लस 2 अंडारूट 3, यह वारा पहला टाइप बन गया, जो भी उपर बताया हूँ, बुड़ा करने से इतना आ जाए, जोडने करने से इतना जाए, तीन प्लस अंडारूट 3 प्लस अंडारूट 1, अंडारूट का बन होगा, यह वारा आंसर होगया, नस दिखते हैं कि सटर, तीके दोस्तों नस पर देख लेते हैं, जब यहां पर 4 आ जाए, पहले बार में 2 था, आसानी से हो गया था, दूसरे बार में 2 नहीं था, अंदर से नि यह भूठत जाएगा, वो कितना जाएगा, 2 इंटू 2 इंटू 2 जाएगा, यहां पर दोस्तों देखें के 2, 2 cuánt 4, 2 में कितना हो जाएगा, श्रक हो आठ, यहां पर 12 है, principle, देखें दोस्तों यहां पर 12 होगा, यहां पर 12 के लिगे, एक मिनट, देखें दोसको यहां पर प्रमीस्टिर्फ हो गया था यहां पर 2 था यहां पर कुश्य में है 3 यहां पर 3 है अब अंदर हम डालेंगे तो 2 से यह अंदर जाएगा तो यह कितना हो जाएगा जैसे यहां देखेंगे फीर 8 प्लस 2 अंडा रूट 4 तीया 12 अब ऐसा करना है कि जब यहां पर दो था तो सीधे कर दिया, जब दो नहीं था तो अंदर से निकाल लिया, जब दो जानदा था तो अंदर डाल दिया, अब देखें, ना तो अंदर डाल सकते हैं, तो करते क्या हैं, कि उपर नीचे दो से बुड़ा लगा देते हैं, किसी भी संख्या में उपर नीचे बुड़ा लगाने से बेलू पिर्मान पर कोई एफेक्ट नहीं पड़ता है लेकिन इसको जो लिखेंगे यह चार्ट दोना आठ प्लस टू अंडारू पंदरा बटे इसको नीचे कर दीजे रूट तू अभी हमारा पहले प्रोपर्टी बन गई बुड़ा करने से तन पांच ती अपंदरा और पांच ती आठ तो इसका अंडारूट 5 प्लस अंडारूट 3 अपान अंडारूट 2 यह हमारा अंसर हो गया नस्ब देगे दोस्तों एक टाइप और है बेरी इंपोर्टेंट टाइप है यह दी पुड़ी आप से कह दिया इतनी बड़ी संख्या दे प्लस में कितने अंक होंगे इसके बर्गमुल में कितने अंक होंगे दोस्तों ने से समय जायता हूं अगर नहीं कि दो ख़ुगा यहां पर शोलह ले तो यहां इसके अंदर शम संख्या है, तो अंसर न वाई टू होगा, यदि विशम संख्या है, संख्या विशम है, तो दोसको एन प्लस बन वाई टू नमबर होगे, तो देखे कैसे, यहाँ पर कितना है, बन क्या है, विशम संख्या, इसे बन एक अंक गिन्ना है, यह बन एक हो गया, तो विशम है, तो यहाँ पर रखेंगे, तो बन प्लस बन वाई टू, यह निगी टू बाई टू, कितना ह हो गया बनंत अब दोस्त पर हैं दोढ़ते हैं तो इतना हो गया बन कर दोस्ते लिए तो टीन नहीं तो तीन है तो तीन तो तो टीन है तो यहां पर रखेंगेगे यहां एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच संख्या हैं, तो विसम संख्या, पांच में जोड़े के छे बटे, दो, कितनी, तीन संख्या, अब दोस्तों यही चीज यहां पर apply कर देगी है, तो देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, क्यारा, बार वारा संख्या, तो n by 2, कितना आएंगे, 6, जिसमें कितने अंख हो जाएंगे, 6 अंख हो जाएंगे, यदि आपसे कोई कह देता है, कोई एक 23 अंखों की फूर बर संख्या है, तो बताइए, उसके बर्गमूल में कितने अंख होंगे, तो 23 अंख की वो कुछ भी हो सकती है, दोस्तों, अगर आपको वीडियो पशंद आई हो, तो लाइक करिए, कमेंट्स करिए, मैं आपको उतने ही जल्दी आगे और भी वीडियो बनाते देता रहूंगा, धन्न बाद